तो आज हम अपने लेक्चर में डिसकस करने जा रहे है गंगा डाटा कलेक्टर एप के बारे में बिसीकली एप है जो कौवर्मेंट ने लॉंच किया है जिसमें गंगा रिवर्से रिलेटिड डाटा को कलेक्ट कर सकेगी इस एप के तुरू और पब्लिक से देख सकती है तो काफी अच्छा अप है यह गंगा को प्रिजर्फ करने के लिए गंगा को प्रोटेक्ट करने के लिए गंगा में जो तो गंगा नदी का वैसे उद्भाव कहा से बताया जाता है गंगोर्तरी से तो चलिए स्टार्ट करते हैं काफी पूजा पाथ की रिवर है यह काफी पवित्र रिवर है जैसे आपको पताईए तो काफी इंपोर्टन हो जाते है टॉपिक हमारे एक्जाम पॉंट वी के साथ स एप और इस एप को किस मिशन के अंडर लांच किया गया है नैशनल मिशन फोर क्लीन गंगा यह जो मिशन है नैशनल मिशन फोर क्लीन गंगा इसके अंडर लांच किया गया और यह मिशन किसका था यूनियन मिश्ट्यू आफ जल सकती है ठीक है तो याद रखेगा कि जो गं प्रिजर्व करने का काम करेंगे वॉलिंटियर बनाए गए ते कुछ इसके साथ साथ और जो हमारे फॉरस्ट डेपार्टमेंट के स्टाफ हैं जितने भी ग्यार इस्टेट्स में जहां पर गंगा बेसी जहां पर गंगा की जो पानी है वह पहुंचते हैं तो इंडिया की 11 स् जो हमारे फॉरस्ट डेपार्टमेंट के करमचारी वह और गंगा परहरी वॉलिंट यह बिसिकली डाटा क्लेक्ट करेंगे और इस एप्लिकेशन में अपना डाटा डाल सकते हैं वह डाटा किस प्रकार का ओ डाटा होगा कि यहां की क्वालेटी कैसी है वाटर की गंगा रि अब इस सभी के डाटा को कलेक्ट करके इस एप में डाला जाएगा कि इनके द्वारा जो गंगा परहरी वॉलिंटियर से और जो इस्ताफ है हमारे फ़ॉर्श डेपार्टमेंट के ग्यारा इस्टेट्स है और इस वान से जहां से गंगा बेसियन है जिंजन से अब इससे हो अब इन जाटा को क्लेक्ट करके हम यह पता कर पाएंगे कि गंगा में किस जीव की संरक्षन की अधिक आवशकता है क्या डाटा है मतलब किनकी किस जीव की कितनी संख्या है उनको प्रोट्रेट करने के लिए क्या कि खदम उठाने चाहिए पॉलुशन कितना लेवल तक बढ क्लीन गंगा के बारे में भी साथ में देखी लेता है क्योंकि इसी के अंदर बेसिकली यह एप लॉंच किया गया है तो जो नैसनल मिशन फोर क्लीन गंगा है यह जैसा नाम से ही पता चलता है क्लीन गंगा मतलब इस प्रोजेक्ट का में उदेश्य ही है कि गंगा रिवर को साफ सफाई करना और इसको स्थापना की गई थी इस प्रोजेक्ट की 2011 में अंडर सोसाइटी रेजिट्रेशन एक 1868 जो 1808 का हमारा सोसाइटी रेजिट्रेशन एक्ट 860 का उसके अंतरगत इसके स्थापना की गई थी और यह जो NMCG है मतलब National Mission for Clearing Ganga है यह हमारा जो स्थायर्शन श्थायर्शन उसी की एक विंग है नेशनल गंगा गंजल की दूसरी नाम भी होता है नाचल पर रीज मुनिशन प्रोटेक्शन अल मैनेजमेंट ऑफ रिवर गंगा इसको आप शॉट में यह इसका दूसरी नाम से जिलूप फेमस है नेशनल गंगा कांसिल की भी खा जाते है तो इसी की एक विंग है National Mission for Clean Ganga ठीक है अब National Mission for Clean Ganga के टू टायर्स होते है Management के management किस परकार करना है इस Mission के अंदर एक होता है Gornin Council जो Rule Regulation वगरा बनाते है और एक होता है Executive Committee जो कारे करते है इनका काम तो के Rule वगरा बनाना की कैसे क्या काम होगा ग्राउंड लेवल पर जाके गंगा के लिए कार्य करना और इन दोनों जो हमारी structure और इसको अब करता है डिरेक्टर जर्नल ऑफ चर्फ नेशनल मिसने फोर क्लीन गंगा के जो डिरेक्टर जर्नल इसके बारे में हमारे को जानना काफी जरूरी हो जाता है तो वाइलाइफ इंस्टूट ऑफ इंडिया है यह एक जैसे कि आपको पता है गंगा कब इसीन भी वहाँ पर होता है और इसमें अंदर होता क्या कि टॉफर्ट ट्रेनिंग प्रोग्राम्स एकैडमिक कोस एडवाइजरी इन दा वाइल लाइफ रिशर्च और मैनेजमेंट ठीक है ना हमसे ही पता जाता है वाइल लाइफ से रेटि प्रेंट हो जाता है तो अपने कोई डाउट्स कोई सजेशन कोई कैरी जए तो हमें जरूर भेजिए और अगर आप हमारी चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे ताकि अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे ठेंक्यू